चाहे सुबह का नाश्ता हो या बच्चों का लंच बॉक्स हो, हम लोग पराठे डेली बनाते हैं और जनरली हम लोग स्क्वायर शेप या तो ट्रायंगल शेप में बनाते हैं। लेकिन मैं आज आपके लिए ले आई हूँ ग्यारह तरीक़ों से पराठे बनाना और ये बिल्कुल ईजी हैं। आप इस तरह से बच्चों के लंच बॉक्स में अगर पराठे बनाकर अलग अलग तरीक़ों से देंगे तो बच्चे भी खुश होकर लंच बॉक्स को फिनिश कर देंगे। तो आइए देखते हैं इनको कैसे बनाया जाता है। और इससे पहले अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। पराठे बनाने के लिए यहाँ पर मैंने आटे को पहले से ही गूँथ कर रखा है, ये गेहूँ का आटा है और इसे नॉर्मल जो हम लोग रोटी के लिए आटा गूँथते हैं, इस तरह से मैंने गूँथा है। और इसमें से एक लोई लेंगे और रोटी जैसे हम लोग बेलते हैं, उसी तरह पतली रोटी बनाकर तैयार करेंगे। लोई के ऊपर सूखा आटा लगा देंगे और इसे बेल लेंगे। पतली सी रोटी जिस तरह से हम लोग सेकते हैं, उसी तरह से बनाना है। अब इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगा देंगे। देसी घी में पराठे जब बनते हैं तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। और इस तरह से चारों तरफ़ अच्छी तरह से घी लगाने के बाद इसे आप चाकू से या पिज़्ज़ा कटर से जो भी आपके पास अवेलेबल हो उससे इस तरह से कट करें सेंटर से साइड तक। अब इसे हाथों से इस तरह से एक साइड उठाते हुए फोल्ड करें। जैसा वीडियो में आप देख रहे हैं इसी तरह से फोल्ड करते जाएँ। इस तरह से फोल्ड करते हुए दूसरे सिरे तक आ जाएँगे और इसे हल्के हाथों से इस तरह से प्रेस कर देंगे। ये देखिए, पहले पराठे की लोई बनकर तैयार है। अब इसे साइड में रख देंगे। दूसरे तरीके का पराठा बनाने के लिए एक लोई फिर से लेंगे और इसे रोटी की तरह पतला बेल लेंगे और बेलने के बाद इस पर अच्छी तरह से देसी घी लगा देंगे। अब इसे बीच से क्रॉस करते हुए फोल्ड कर देंगे, जैसा वीडियो में देख रहे हैं, और इसके ऊपर फिर से घी लगा के फोल्ड कर देंगे। ये नॉर्मली हम लोग डेली बनाते हैं ट्रायंगल वाला पराठा। ये दूसरी तरीके का पराठा बनकर तैयार है। अब आइए तीसरे तरीके का बनाते हैं। रोटी बना लेंगे पहले और इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगाएँगे। देसी घी चारों तरफ़ अच्छी तरह से लगाना है। देसी घी अच्छी तरह से जब लगा रहेगा तभी हमारे पराठे जो बीच में लेयर होती है अच्छी तरह से खुलेंगे।
अब इसके एक साइड को उठाते हुए फोल्ड कर देंगे।
आप देख रहे हैं वीडियो में इसी तरह से आपको करना है। दूसरी तरफ़ से भी उठाकर फोल्ड करके घी लगा देंगे और फिर साइड से भी उठाएँगे। ये स्क्वायर शेप का पराठा है। इस तरह से भी हम लोग घरों में अक्सर बनाते हैं पराठे। तो ये चौकोर शेप में पराठा बनकर तैयार है। तीन तरह के पराठे बन गए। अब चौथी तरह का पराठा बनाएँगे, रोटी बेल लेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगाएँगे। चारों तरफ़ जब देसी घी अच्छी तरह से लग जाए तो इसे पिज़्ज़ा कटर से चौड़े चौड़े पट्टी में काटेंगे। आप वीडियो में जैसा देख रहे हैं इस तरह से काटें। इस तरह से चौड़ी पट्टी काट लेंगे और एक पट्टी उठाकर दूसरे के ऊपर रखते जाएँगे इस तरह से। फिर दूसरी साइड से उठाएँगे और रखेंगे इस तरह से। एक के बाद एक उठाकर एक के ऊपर एक रखते जाएँगे। जब सभी पट्टियाँ एक के ऊपर एक रख लेंगे तो इसे हल्के हाथों से प्रेस करके और बीच से एक सिरे को पकड़ के अंदर की तरफ रोल करेंगे। जैसा वीडियो में आप देख रहे हैं इस तरह से रोल करते जाएं और दूसरे सिरे को पकड़ के नीचे के साइड में प्रेस कर कर दबा देंगे इस तरह से। ये देखिए, चौथे तरीके का पराठे की लोई बनकर तैयार है। अब इसे प्लेट में साइड में रख देंगे। अब आइए पांचवें तरीके का पराठा बनाते हैं। इसके लिए एक रोटी बेलकर तैयार कर लेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगाएंगे। जब देसी घी अच्छी तरह से चारों तरफ रोटी पर लग जाए, इसके बाद इसे पिज़्ज़ा कटर से पतले पतले पट्टियों में काटेंगे। ये लच्छा पराठा है जो हम लोग अक्सर रेस्टोरेंट में खाते हैं और बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी होता है। इसमें बहुत सारे लेयर होते हैं। इसी तरह से आज मैं घर पर आपको बनाना बता रही हूँ। इस तरह से आप पतली पतली पट्टियों में काटते जाएं। अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर नहीं है तो आप ये काम चाकू से भी कर सकते हैं। ये देखिए, इस तरह से काट लें। अब इसे हल्के हाथों से एक तरफ से पट्टियों को इकट्ठा करें। इस तरह से इकट्ठा कर लें और हल्के हाथों से ही इसे एक दूसरे में जोड़ते हुए फोल्ड करें ऐसे। इस तरह अंदर की तरफ रोल करते हुए इसे नीचे की तरफ दूसरे सिरे को प्रेस कर दें। जब आप इसे बनाकर सेकेंगे तो इसमें बहुत सारे लेयर खिल कर आएंगे और देसी घी खूब अच्छी तरह से आप इसमें लगाएं। ये देखिए, पांचवी तरह का भी पराठा बनकर तैयार हो गया है। छठे तरीके का पराठा बनाने के लिए रोटी बेल लेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगाएंगे और जब अच्छी तरह से देसी घी लग जाए तो इसके पतले पतले ट्रायंगल्स काट लेंगे। ये देखिए, जिस तरह से आप वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से कट करते जाएं। इसी तरह से अक्सर हम लोग नाचोस बनाते हैं तो काटते हैं। इस तरह से कट करें। इस तरह से एक के ऊपर एक ट्रायंगल्स को उठाकर रखते जाएंगे।
जब सारे ट्रायंगल्स एक के ऊपर एक आप रख लें तो इसे हल्के हाथों से प्रेस करें इस तरह से। और इसे जब आप रोल करें तो ट्रायंगल शेप में ही रोल करें, जैसे हम लोग तिकोना पराठा बनाते हैं उसी तरह से ये बनकर तैयार होगा। बस लेयर इसमें काफ़ी ज़्यादा होंगे। सातवीं तरह का पराठा बनाने के लिए रोटी बेल लेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगा देंगे चारों तरफ। और जब देसी घी अच्छी तरह से लग जाए तो इसके ऊपर सूखा आटा भी डस्ट कर देंगे। सूखा आटा डस्ट करने से जो हम पराठे बनाएंगे वो लेयर उसकी अच्छी तरह से एक एक अलग होगी सेकते समय। और इसके एक किनारे को उठाते हुए इस तरह से एक के ऊपर एक फोल्ड करते जाएं। आप देख रहे हैं जैसे वीडियो में, इस तरह से करते जाएं। एक के ऊपर एक इसकी प्लेट इस तरह से रखते जाएंगे। ये देखिए इस तरह से एक के ऊपर एक इसकी प्लेटें रख दिए और इसे हल्के हाथों से अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए रोल करें। ये देखिए इस तरह से। और इसे जो दूसरा सिरा है उसका नीचे की तरफ प्रेस कर दें। इस तरह से सातवीं तरह का भी पराठे की लोई बनकर तैयार हो गई। अब आठवीं तरह का बनाते हैं। रोटी बेल लेंगे और अच्छी तरह से देसी घी लगाएंगे और इसके ऊपर सूखा आटा अच्छी तरह से डस्ट कर देंगे और पिज़्ज़ा कटर से इसे चार भागों में कट कर लेंगे और एक के ऊपर एक इन चारों भागों को रखेंगे। अब इसके एक किनारे को उठाते हुए इस तरह से फोल्ड करेंगे। आप देख रहे हैं वीडियो में, इसी तरह से करते जाएं। इस तरह से रोल करते हुए दूसरे सिरे की तरफ आ जाएं। इस तरह से देखिए ये रोल करके बन जाएगा। और इसे हल्के हाथों से इस तरह से ऊपर की तरफ से प्रेस करते हुए इसे लोई का शेप दें। इस तरह से ये एक और पराठे की लोई बनकर तैयार हो गई है। इसे भी प्लेट में एक तरफ रख देंगे। नौवें तरीके से पराठा बनाने के लिए पहले रोटी बना लेंगे और उसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगाएंगे और एक साइड को उठाते हुए इस तरह से फोल्ड कर देंगे और फिर दूसरी तरफ से भी उठाकर आप जैसे वीडियो में देख रहे हैं इस तरह से फोल्ड करें। इसे लिफाफा पराठा भी कहते हैं। आप चाहे तो इसमें कोई भी स्टफिंग भी भर सकते हैं, आलू या पनीर वगैरह की। इस तरह से ऊपर के तरफ का भी हिस्सा फोल्ड करेंगे। ये देखिए इस तरह से फोल्ड कर देंगे। ये लिफाफा पराठा बनकर तैयार है। अब इसे एक प्लेट में साइड में रख देंगे। अब आइए दसवें तरीके से पराठा बनाते हैं। दसवें तरीके से पराठा बनाने के लिए रोटी बेल लेंगे और इसके ऊपर अच्छी तरह से देसी घी लगाएंगे और फिर इसके बाद इसके ऊपर सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसके एक साइड का जो हिस्सा है इसको उठाते हुए अंदर की तरफ रोल करेंगे। अक्सर हम लोग इस तरह से बच्चों को घी और नमक लगाकर रोटी में देते हैं। इस तरह से रोल करें।
इस तरह से रोल कर कर इसे अंदर की तरफ एक सिरा फोल्ड करें और इस तरह से घुमाते हुए इसे दूसरे सिरे के नीचे की तरफ प्रेस कर दें। और ये देखिए, इस तरह से दसवीं तरीके का पराठा की लोई बनकर तैयार है। अब अगला पराठा बनाते हैं। इसके लिए रोटी बेल लेंगे और इसके ऊपर देसी घी लगा देंगे। और देसी घी जब अच्छी तरह से लग जाए तो इसमें सूखा आटा डस्ट करेंगे और इसके बाद इसके किनारों को उठाते हुए इस तरह से फोल्ड करेंगे। अक्सर हम लोग स्टफिंग वाले पराठे इसी तरह से बनाते हैं। आप चाहे तो इसमें कोई भी स्टफिंग भर सकते हैं। और इस तरह से उठाते हुए इसको सेंटर में ले आएँ और इस तरह से एक जगह इसको फोल्ड करके इस तरह से प्रेस करें। ये देखिए, ग्यारह तरीक़ों से पराठे की लोई बनकर तैयार है। आप इन सारे तरीक़ों से एक बार अपने घर में पराठे ज़रूर बनाएं और आप देखेंगे कि ये पराठे बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट और लच्छेदार बने हैं और काफ़ी सारी लेयर्ड इसमें होती हैं और बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और सॉफ्ट बना है। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद।